हेलो फ्रेंड्स, तो अभी हमने देखा था कि मल्टीपल वर्कबुक्स को हम किस तरह से मैनेज कर सकते हैं। अब हम एक ही वर्कबुक के अंदर मल्टीपल शीट्स के बारे में बात करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरे पास यहाँ पर कुछ अलग-अलग डिपार्टमेंट्स की वर्कशीट्स ओपन है। IT, admin, accounts, back office और एक कोई शीट है शीट वन। सो अगर मुझे किसी भी एक शीट का रीनेम करना है, यानी कि मुझे उस शीट का नाम चेंज करना है, जैसे अगर ये आईटी है और मैं चाहता हूँ कि इसका नाम चेंज होके हो जाए आईटी डिपार्टमेंट, तो वो मैं किस तरह से कर सकता हूँ। तो हमारे शीट टैब के अंदर शीट के ऊपर जाके जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन आता है रीनेम। तो अब मैं इसे यहाँ पर आईटी डिपार्टमेंट कर देता हूँ। याद रखिए कि जब भी आप कभी किसी शीट का नाम देते हैं तो कोशिश करिए कि उसमें स्पेस ना हो। वैसे स्पेस होने से कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, आपकी रीडेबिलिटी इम्प्रूव होगी, बट कभी-कभी कुछ फार्मूलाज में स्पेस की वजह से उसका जो नोटेशन है वो चेंज हो जाता है और आपको उसे समझने में डिफ़िकल्टी हो सकती है। इसलिए कोशिश करिए कि आपके जो भी नाम है उसके अंदर स्पेस ना आए। तो हमने अभी आईटी से आईटी डिपार्टमेंट रीनेम किया। रीनेम करने का एक और आसान तरीका है, शीट के ऊपर जाकर डबल क्लिक कर दीजिए। डबल क्लिक जैसे ही करेंगे वैसे ही यहाँ पर एक कर्सर ब्लिंक होगा और आप चाहें तो अपने शीट का नाम यहाँ पर दे के एंटर प्रेस कर सकते हैं। सो इस तरह से आप यहाँ पर अपना शीट का नाम चेंज कर सकते हैं। अब अगर सपोज़ यहाँ पर मेरे पास शीट्स अवेलेबल हैं और मुझे कोई एक नई शीट यहाँ पर इंसर्ट करना है, तो उसके लिए मैं सपोज़ अकाउंट के बाद एक शीट ऐड करना चाहता हूँ या अकाउंट के पहले एक शीट ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं अकाउंट्स के ऊपर जाकर जैसे ही इंसर्ट पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर हमें एक ऑप्शन आता है जनरल और उसके अंदर वर्कशीट सेलेक्टेड है। अगर हम देखते हैं इसका एक और इजी शॉर्टकट तरीका, अगर मुझे अकाउंट्स के लेफ़्ट में एक वर्कशीट इंसर्ट करना है तो हम कैसे कर सकते हैं। सो, अगर मुझे अकाउंट्स के पहले एक शीट चाहिए तो उसके लिए मैं करूँगा अपने कीबोर्ड पे जाकर शिफ्ट और जैसे ही मैं F11 प्रेस करता हूँ, आप शीट टैब को देखिए तो वहाँ पर एक शीट इंसर्ट हो जाती है। सो, अब अगर मुझे शीट पे कुछ भी डाटा नहीं है और मुझे इसे डिलीट करना है तो मैं सिंपली राइट क्लिक करके इसे डिलीट कर सकता हूँ, क्योंकि इसमें कुछ डाटा नहीं था इसलिए इसने सेव या डिलीट करने के लिए कुछ नहीं पूछा।
अगर आपके पास डाटा होता और अगर आप इसे डिलीट करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे एक पॉपअप आ जाता है, you can't undo deleting sheets and you might be removing some data, if you don't need it click delete. अगर मैं यहाँ से डिलीट कर दूँगा तो मैं इस एक्शन को कभी भी अंडू नहीं कर सकता। इसलिए जब कभी भी आप कोई चीज़ शीट डिलीट कर रहे हैं तो आप कंफर्म हो जाइए कि आपको इस डाटा की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही अगर हमको लेफ़्ट में तो हमने देख लिया कि शीट कैसे ऐड होता है, अगर मुझे राइट में कुछ शीट चाहिए तो उसके लिए हमारे शीट टैब के अंदर एक प्लस आइकन है। जैसे ही मैं इस प्लस पे क्लिक करता हूँ तो आप देखिए अकाउंट्स के राइट साइड में एक शीट ऐड हो गई। तो इस तरह से आप किसी भी सेलेक्टेड शीट के लेफ़्ट और राइट में शीट्स ऐड कर सकते हैं। अब अगर हमको ये शीट फाइव भी नहीं चाहिए तो हम इसे डिलीट कर देते हैं। अब अगर मुझे चाहिए कि आईटी, एडमिन, अकाउंट्स और बैक ऑफिस में से मैं एडमिन शीट सबको नहीं दिखाना चाहता, तो इसके लिए सिंपल राइट क्लिक और यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन है हाइड, तो हमारा शीट यहाँ पर हाइड हो जाता है। ऐसे ही अगर मुझे इसे अनहाइड करना है तो मैं इसे राइट क्लिक करके वापस अनहाइड करूँगा तो वो मुझसे पूछता है कि which sheet you want to unhide. अभी क्योंकि एक ही शीट है इसलिए आप उसको सेलेक्ट करके ओके करेंगे, वो वापस विजिबल हो जाती है। सो, अभी हमने देखा कि किस तरह से हम शीट्स को रीनेम कर सकते हैं, कैसे ही हम नई शीट्स को इंसर्ट और डिलीट कर सकते हैं और कैसे ही उनको हाइड और अनहाइड कर सकते हैं।